मुदी जी नमस्ते नमस्कार सर मुदी जी बताईए जब घर में गैस नहीं थी तो जीवन कैसा था अर अब उजवला की वज़े से क्या लाब हुआ है माननी मोदी जी जब मेरे घर में गैस नहीं था तो मैं जंगल से लकडी लाती थी और चूले में आग जला के खाना पका थी उस टाइम इतना बुरा समय था कि आखों से आशू आते थे लकडियां गीली होती थी खाना समय पे नहीं बन सकता था और जब से आपने हमें गैस दिया है तब से मेरा समय की भी बचत होई है और साथ में मैं खाना भी जल्दी से बना लेती हूँ और जो समय बचता है उसमें मैंने गाएं पाली हुई है उससे मैं अपना जीवन में अपन करती हूँ और अपने थोड़े समय में अपने पापा को भी देख लेती हूँ और मुझे मैं आपका तह दिल से धन्यवाद करती हूँ कि आपने मुझे उजवला के अंतरगत गैस दिया है और साथ में इंडियन ओयल का भी दन्यवाद करती हूँ बंदी जी मुझे बताया गया कि अब तक आपने 22 रिफिल कराए हैं यानि आप इस योजना का पूरा लाब उठा रही है क्या आपने अपने रिष्टेजारों को अडोस पडोस के लोगों को साथियों को यह बताया कि इस पकार की योजना है और इसका लाब ऐसे मिल सकता है जी मैंने सब को बताया है जितनी मेरी बहने थी और मेरे गाउं की जो महिलाई थी उनको मैंने सब को बताया है कि आईए मेरे घर में देखिये हमारे माने मोधी जी ने मुझे फ्री में उजवला गैस दिया है और आप भी जाईए और आप इसका लाब उठाइए तो जितनी भ मेरे पिता जी जो है अभी 80 साल के वह चल नहीं सकते उनके कमर में दर्द है और हमें सब बिमार रहते हैं तो आप उनकी सेवा करती हैं जी गुंदी जी आपने एक ऐसा उदान प्रस्तुत किया है हमारे लोगों की माननेता है कि बेटा होना चाहिए ताकि बुढ़ापे में काम आए लेकिन आपने एक बेटी के तौर पर पिता जी की इतनी बड़ी सेवा की और आज भी इतनी सेवा कर रही है आपने ये जो लोगों की माननेता है उसको जुठला दिया और बेटी भी बुढ़ापे में माबाप की कितनी सेवा कर सकती है इसका उत्तम हुदान आपने और खुद ने महनत करके जीवन जी करके अपने माता-पिता की सेवा की है मैं पहले तो आपको प्रणाम करता हूँ इस काम के लिए बुंदी जी मैं आपका और आप जैसी करोड़ बहनों का अभारी हूँ जिन्होंने इस योजना को अपने जीवन का हिस्सा बनाया है आज आपका समय भी बचता है और शक्ति भी बचती है मैं आपको बढ़ाई देता हूँ कि आप जैसे मैंने कहा कि अपने पिताजी की इतनी सेवा भी करती हैं पशुग का भी समाल करती हैं परिवार भी चलाती हैं आप बेटी के तौर पर, नागरी के तौर पर, महिला के तौर पर, अपने आप पे एक बहुत बड़ी प्रेणा है, मेरी तरब से आपको बहुत बहुत शुब कामना है, बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद सर, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल